नमस्कार दोस्तों मैं निलेश कुमार स्वागत करता हूँ आपको निउटेन क्लासेस के इस नए वीडियो में जहां हम लोग आज बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक डिल करने वाले हैं 12 के बोर्ड एक्जाम के तहत यह पूछा जाता है काफी इंपोर्टेंट यह टॉपिक है जो इस रिलेशन पर आगे बढ़ता है जो रिलेशन हम लोग पिछले दिनों पढ़ चुके हैं मिव 2 बाई वी माइनस मिव 1 बाई यू इक्वल टू मिव 2 माइनस मिव 1 अपोन आर यह दो केस में हमने वीडियो में डाला है जो भी लोग नहीं देखे हैं इस टॉपिक को तो एक बरजाय प्लेलिस्ट में और यह देख लें और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास सेर भी करें तो इसी relation पर यह अधारित है आज का हमारा topic lens makers formula देखते हैं इस topic में क्या खास है एक figure क्या शक्ता होगी हमें इसे proof करने के लिए हम लोग यहाँ पर एक convex lens ले रहे हैं और इस convex lens में देखेंगे कि दो refracting surface है एक A, P, B है और दूसरा A, C, B है ओके एक surface है A, P, B और दूसरा surface है A, C, B माल लिया कि यह lens बना है उसका refractive index है material का mu2 और इधर जो medium है जिस medium में यह lens रखा गया है उसका refractive index है mu1 यह हमें समझना बहुत जरूरी है कि refractive index क्या है तो जिस medium में रखा गया है उस medium का refractive index mu1 है इधर भी होगा और इधर भी होगा और जिस material से lens बना है उस material का refractive index क्या है mu2 है तो देखते हैं क्या process है इसके principle axis पर हम लोग यहां पर एक object डाल रहे हैं ओपर यहां से एक ray जाएगा कि यहां तक आया और डिफ्रैक्षन के बाद कि रिफ्रैक्षन के बाद इस रे का इस object का और एक रे इधर भी जाएगा यह principle axis से होता हुआ आगे advance हो जाएगा आगे क्योंड बढ़ जाएगा अगर दूसरा surface नहीं होता तो इस तरह से आ जाता यह पहले surface के कारण उसका image कहां पर बन जाता आईडेस पर अब यह जो image बना है यहाँ आईडेस दूसरे surface ACB के लिए ACB surface के लिए यह virtual object की तरह भी हैव करेगा यानि कि इस surface का ACB surface का virtual object यह हो गया जिसका final image कहां पर बन जाएगा आई पर बन जाएगा तो हम लोग यहाँ पर कुछ distance देख लेते हैं यह पहले surface का radius of curvature मान लिया R1 दूसरे का radius of curvature मान लिया R2 यहाँ से यहाँ से यहाँ जो distance है यह U है फिर यहाँ से इसका image जो बन रहा है यह भी डैस हो गया पी से आई डैस तक और सी से आई का जो distance है वह है भी final यहाँ आई डैस था इसलिए हम लोग ब्री डैस ले लिये हैं एक चीज यहाँ consider करके आपको चलना पड़ेगा मान कर चलना पड़ेगा यहाँ मानना यहाँ है कि यहाँ जो lens है काफी thin है काफी पतले है हाला कि हमें यहाँ करना है इसलिए हम लोग यहाँ पर थोड़ा बड़ा बड़ा फिगर बनाते हैं लेकिन यह लेंस के भी पी से और सी के बीच का जो distance है वह अल्मॉस्टी जो है वह टी अल्मॉस्ट कितना हो गया जीरो हो गया पूरा thickness जो है लेंस का वह हम लोग जीरो अगे इसलिए अगे बड़ा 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 अगे अगे एक बार दिस्टेंश को फिर से देख लेए पी से ओका डिस्टेंस यूं हो जाएगा पी से आईडेस का डिस्टेंस वी डेस हो जाएगा और यहां से यहां का डिस्टेंस भी हो जाएगा रिफ्रक्तिब इंडेक्स इधार मिव उन और बीच का रिफ्रक्तिब इंडेक्स हो गया मिव टू तो हम लोग फॉल्व करते हैं वही फर्मूला now we know that हमने पढ़ा भी है mu2 upon v minus mu1 upon u equal to mu2 minus mu1 upon r इसी को हम लोग सोड़ा सा modify करेंगे mu2 पहली बात देखेंगे आप apb के लिए apb surface के लिए रे जो जा रहा है mu1 वाले मेडियम से mu2 वाले मेडियम में जा रहा है यानि कि mu2 आपका यह हो गया और mu1 यह हो गया clear इसमें कुछ नहीं करना है mu2 mu1 वही रहेगा mu2 mu1 वही रहेगा भी का value तो यहाँ पर भी पहले वाले surface के लिए भी नहीं है वह क्या है भी डेस है भी डेस ले लेंगे यू यू ही है यहाँ पर और radius of curvature पहले वाले का क्या है आरवन है ठीक है यह किसके लिए अमनों के लागू किया है यह हो गया for कि refracting surface ए पी बी for a पी डी refracting surface कौनसा ए पी बी आते हैं हम लोग नाव यह लिख दे रहा हूं है फिर से यहाँ पर इसमें भी लिखा जाता for refracting surface ए पी बी for refracting surface कि अब कौनसा ए सी बी तो वही formula आ जाएगा mu2 upon v minus mu1 upon u equal to mu2 minus mu1 upon r इसके लिए जो b है वह यही है तो b को आपको कुछ करना नहीं है mu2 जो है दूसरा वला हो जाएगा क्योंकि ray इसके लिए यहाँ से यहाँ पास कर रहा है यानि कि mu2 जो है here mu2 को आपको चेंज कर देना है कि इसमें mu1 में भी भी रहेगा और u को चेंज कर देना है कि यू जो है वह चेंज हो जाएगा भी डैस में और r तो r2 हो ही जाएगा तो देखिए आपर क्या परिवर्तान आता है इस relation में mu2 के बदले हम लोग ले लेंगे में mu1 हाँ एक चीज और mu1 को इसका जो mu1 है वो है एक मिनट मुटू कनभार्ट हो गया mu1 में और jrukumi1 है वो कपर जाएगा मियूटू में यानि की यहाँ से यहां जा रहा है अधिक लिजै में teo के मु2 के बदले मूब को क्या रखना है वी के बदले भी रखना है तीक है और r के बदले r2 रख देना है ठीक है अब देखते हैं हम लोग यहां से equation 1 ले लेते हैं इसको equation 2 ले लेते हैं दोनों equation को add करते हैं now adding equation 1 and 2 we get equation 1 and 2 को जब add करेंगे तो आप देख रहे हैं यहां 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 वाला बचेगा mu1 by u equal to यहां हो गया mu2 minus mu1 upon r1 और यहां हो गया plus mu1 minus mu2 upon r2 यहां से एक चीज आप common ले सकते हैं यहां से mu1 common ले सकते हैं तो 1yv minus 1 by u equal to इसमें से भी आप mu2 minus mu1 जब common लेंगे mu2 minus mu1 इसमें है नहीं तो आप यहां से परले minus common लेंगे तो यह minus हो जाएगा तो mu2 minus mu1 upon r1 एक step में बढ़ा दे रहा हूं इसमें से minus common ले लिजिए तो यह जो प्लस है वो हो जाएगा minus और यह हो जाएगा mu2 minus mu1 इससे common लेने में आपको आसानी हो जाएगी अब असपर्स रूप से दिख रहा है कि इसमें में भी म्यूट्य मैनस में इसमें 2-1 है okay अब हम लेग यहां से मूट्य मैनस मीवन क्वानले सकते हैं इदार नियुवन है इसमें से यह मायन लिए 1-1 ले मूट्य मैनले लिजिए मिउट्य माइनस मीवन तो इदर आपको बच जाएगा 1 बाई-1 1-1 by R2, Mew2 minus Mew1 common ले लिया, इसमें से बच गया, 1 by R1, इसमें 1 by R2, यहाँ से इसके बदले, 1 by V minus 1 by U के लिए, Lens के लिए, हम लुक पढ़े हैं Lens formula, इसके लिए आप 1 by F रखेंगे, और यह जो multiply में इधार आजाएगा division में चला जाएगा इधार यह mu2 upon mu1 minus mu1 upon mu1 और 1 by r1 minus 1 by r2 यह cancel हो गया x से और यहां बच गया आपको 1 by f equal to mu2 minus mu1 minus 1 into 1 by r1 minus 1 by r2 यही relation है lens makers formula एक बार देखिए कुछ business नहीं है hard नहीं है या असानी से proof कर लिया जाएगा एक बार figure को फिर ध्यान से देखे यहां पर एक lens लिया गया है convex lens है जिसमें दो refracting surface है APB और दूसरा ACB जिसके radius of curvature r1 और r2 है एक point object है यहां पर ओ जिसका image पहले refracting surface के कारण आइडेस पर बना और यहां आइडेस दूसरे refracting surface के लिए virtual object की तरह behave करेगा जिसका final image दूसरा refracting surface कहां पर बनाया है आई पर बनाया है इधर का refractive index मिवन है इधर भी refractive index मिवन है यानि कि जिस मेडियम में लेंस रखा गया है उसका refractive index मिवन है और लेंस जिस material से बना है उसका refractive index क्या है मिव्टू है अगर distance को देखे तो पी से वो का distance यू हो जाएगा पहले refracting surface के लिए यह ओगया object distance पहले refracting surface के लिए image distance यहां से यहां तक का P से आई डेस तक का जो है भी डेस और दूसरे के लिए यही हो अब्जेक्ट डिस्टेंस और यह हो जाएगा इमेज डिस्टेंस ठीक है तो दिखी यहां पर मैथेमेटिक्स में हम लोग जो रिलेशन पढ़े हैं इससे पहले मुटू बाइवी माइनस मीवन बाई यू इकॉल टू मुटू माइनस मीवन अपन आर उससे हम लोग आगे बढ यह करेंगे माइनस मीवन अपन यू यहां पर यू इकॉल टू मीवन अपन आर वन इसमें में में कोई परिवर्तर नहीं करना है जबकि दूसरे डिफ्राक्टिंग सर्फिस के लिए मिवटू का वैल्यू जो है वह मिवन में करणवार्ट हो रहा है और मीवन का वैली में कर यह रहेगा यानि कि आप इस फर्मूला को यूज करें इसको में तो यह रहेगा मिवन के बदले मूटू और यू के बदले भी डैस हो जाएगा और यहां पर मिवन माइनस में पर बदले मूटू अपन इसका रेडियस अप करवेचर आटो अब कुछ नहीं करना है कि वसन उनों एक दूसरे को कैंसल आउट कर देंगे तो आपका टॉर टर्म जो बचेगा मिवन वाई वी माइनस मिवन बाई यू और इधर से आजाएगा यह और यह यह टर्म आप इसमें से कॉमन ले सकते हैं मिवन तो यानि कि आपके पास बच किया वन वाई वी माइनस वन दिखरा है तो इन दोनों में से आप मिवन कॉमन ले ले तो यहां पर मिवन जो है मल्टिप्लाइ में वह आगे हैं डिविजन में इसमें भी डिवाइड होगा यहां भी डिवाइड होगा तो यहां मिवन बचेगा और यहां पर मिवन कर जाएगा तो यहां बचेगा और य या since 1yb minus 1 by u equal to 1 by f होता है यहां से 1 by r1 minus 1 by r2 तो यह मुख की रूप से आपका यहां पर हो गया lens maker formula 1 by f equal to mu2 by mu1 minus 1 into 1 by r1 minus 1 by r2 इसको आप दो चार पर practice करें तो यह topic आप असानी से proof कर सकते हैं figure भी कुछ hard नहीं है एक चीज़ थोरा सा और इसको reduce किया गया है इस formula को एक दू लाइन का है या देख लीजिए उसको भी कि कुछ numericals भी इस पर बनाएंगे हम लोग next वीडियो में इसमें यह कहा गया है कि जिस medium में आपने रखा है यह अगर air हो जाए यह क्या हो जाए यह तो air के लिए refractive index जो होता है वह मिवन हो जाएगा उदर यहां भी वहां भी वह लिया जाता है और मान लिया कि जिस material से लेंस बना है वह material का refractive index है मिव तब यह जो है यहां बदल जाएगा देन यही फार्मूला आपको reduce हो जाएगा वन बाइफ इकल टू मिव टू को बदले में आप मिव रखेंगे माइनस वन हो जाएगा और नीचे तो वन होगा तो उ यहां आप वन रखेंगे तो उसको छोड़ दीजिए इंट्व वन बाइर वन माइनस वन बाइर टू यहां भी रिलेशन आपको देखने को मिलेगा कहीं कहीं लेंस मेकर फार्मूला में तो आप यह कहां से आ गया तो यहीं से आया है जिसमें मेडियम जो है एयर है और जो से मेटिरियल का वह मू है इसलिए यह आगया है तो वीडियो को ज़ादा ज़्यादा लाइक करें दोस्तों के पास सेयर करें और आपको कौन से टॉपिक्स चाहिए் Boss में जरूर लिखे वीडियो कैसे लगा या भी आप कमेंड बाक्स में लिखे जिससे हम आपका साहयता कर कर सके तो थैंक यू आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले दिन